हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए छोटी-छोटी और यूनिक टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जो आपके बहुत ही काम आने वाली हैं। तो चलिए देर नहीं करते और शुरू करते हैं। कभी-कभी क्या होता है ना, जो हमारी दवाइयों की बॉटल होती है या कोई दूसरी बॉटल होती है, उसमें बहुत छोटा-छोटा लिखा होता है, तो जो हम पढ़ते हैं ना तो हमसे पढ़ना भी ठीक से दिखता नहीं है। तो इसके लिए मैं आपको इजी टिप बताती हूँ। अगर मोबाइल तो सबके पास ही होता है, तो बस आप मोबाइल से एक फ़ोटो क्लिक कर लें या फ़ोटो आप जहाँ फ़ोटो निकालते हैं उससे आप इसको बॉटल को देखें और थोड़ा-सा जूम कर लें, तो आप देखेंगे कि बड़े आसानी से दिख रहा है। जब हम मार्केट जाते हैं, चश्मा ले जाना भूल जाते हैं, तो उस टाइम भी आप ये टिप को यूज़ कर सकते हैं। हमारे पास ऐसी बॉटल होती है ना जो छोटे मुंह वाली होती हैं, तो जब हम कुछ चीज़ भरते हैं, लिक्विड या ड्राई भरते हैं, तो वो ठीक से नहीं भर पाता है। ये तो थोड़े से चौड़े मुंह वाले हैं, लेकिन और छोटे मुंह वाली भी बॉटल होते हैं, तो उसके लिए मैं आपको ट्रिक बताऊंगी कि किस तरीके से आसानी से भर सकते हैं। अगर आपके पास फनल नहीं है तो आप इसका यूज़ करके आप फनल बना सकते हैं। तो ये मैंने फॉइल पेपर लिया है, फॉइल पेपर को आप फनल के जैसे आप फोल्ड कर लें। तो फनल के जैसे फोल्ड कर लेंगे और उसको फनल की तरह यूज़ कर देंगे। अगर आपको लिक्विड भरना है तो वो भी भर सकते हैं, कोई ड्राई चीज़ भरना है वो भी आसानी से आप भर सकते हैं। तो आप देख ही सकते हैं कितने आसानी से भर रहा है। अगर ज़्यादा पतली मुंह वाली है तब भी आप आसानी से भर सकते हैं उसमें। जब हम डस्टबिन में गार्बेज बैग लगाते हैं तो कभी-कभी बहुत मुश्किल आती है, तो मैं आपको आसान ट्रिक से बताती हूँ कि किस तरीके से हमें लगाना है। पहले तो आप एक गार्बेज बैग निकाल लें और उसके बाद इसको पूरा फुला लें, मतलब थोड़ा सा आप हिलाओगे तो इसमें हवा भर जाएगी और अच्छे से ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद इसको फिर से आप इस तरीके से बंद कर दें। तो ऐसे करने से क्या होगा कि आपका गार्बेज बैग आसानी से लग जाएगा और आप इस तरीके से लगा दें तो बस आपका गार्बेज बैग लग गया है। आसान ट्रिक है ना ये लगाना। जब आपके घर गेस्ट आते हैं ना तो अब इस तरीके के मक्केन के आप पैकेट लेके आ सकते हैं, आप रख सकते हैं और आपको उस टाइम ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप उनके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। ये फ्रीज़र में रख लें और जब भी कोई आया तो उस टाइम आप इसको डीप फ्राई कर लें। कभी-कभी क्या होता है ना, जब कोई गेस्ट फ़ोन करता है कि हम आ रहे हैं तो हमें टेंशन हो जाती है कि क्या बनाना है, क्या बनाना है, और घर में कुछ ऐसी चीज़ होती नहीं है जो बनाने वाली, कभी-कभी कुछ नहीं होता। तो आप इनको बस डीप फ्राई करना है, जब वो आ जाए तब डीप फ्राई करके और इनको सर्व कर दें। जब इनको फ्राई कर रहे हैं ना तो ध्यान रहे कि क्योंकि हमने इनको फ्रीज़र से निकाले हुए हैं और इनको जब ऑयल ना बहुत ज़्यादा गर्म हो जाए तब इनको डालना है। तो देखिए कितने अच्छे से गोल्डन फ्राई हो गए हैं और इनको चटनी, मेयोनीज़ या किसी के भी साथ आप इसको सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। गर्मियों में हमारे घर में बहुत सारी चींटियाँ आती हैं, मच्छर आते हैं, तो हम बहुत परेशान हो जाते हैं। तो उसके लिए मैं आपको ट्रिक बताऊंगी कि किस तरीके से हमें चींटियाँ भगानी है, मच्छर भी भगाने हैं। तो जो साबुन होती है, कोई भी साबुन ले लें आप, उसको कद्दूकस कर लें सबसे पहले। तो कद्दूकस करने के बाद हम इसमें कॉफ़ी पाउडर डालेंगे। तो 1 चम्मच हमें कॉफ़ी पाउडर इसमें ऐड कर लेना है। उसके बाद जो फैब्रिक कंडीशनर आता है ना, वो हमें इसमें ऐड करना है खुशबू के लिए, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो ये भी हमें ऐड कर लेना है और इसके बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसको फॉइल पेपर में रख देंगे। तो फॉइल पेपर में इसको फोल्ड कर लें डाल के, और जहाँ भी आपको रखना है आप इसमें रख सकते हैं। तो फॉइल पेपर में फोल्ड करने के बाद हम इसको थोड़ा सा टूथपिक से होल कर लेंगे, जिससे कि जो खुशबू है ना वो बाहर निकलती रहे। तो ये देखिए कितने अच्छे से होल हो गए हैं। और जहाँ भी चींटियों का डर होता है या मच्छर का डर होता है, आप वहाँ रख दें। तो जैसे कबर्ड में कहीं भी आप बीच-बीच में रख सकते हैं, जिससे कि चींटियाँ बिल्कुल भी नहीं आएंगी। आज मैं आपके लिए कस्टर्ड की रेसिपी लेके आई हूँ। तो ये मैंने 1 लीटर दूध लिया है, उसमें 1 कटोरी दूध निकाल लिया है। ये बहुत ही इजी रेसिपी है और दूध को गर्म होने के लिए रख दिया है। जो निकाला हुआ दूध था ना, उसमें हम कस्टर्ड को मिक्स करेंगे। तो ये मैंने कस्टर्ड पाउडर निकाल लिया है। 4 से 5 चम्मच हमें लेना है 1 लीटर दूध के लिए। तो ये मैंने 4 चम्मच लिया है और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के हमें मिक्स करना है। एक ही बार में ज़्यादा नहीं डालना क्योंकि इसमें लम्स पड़ जाते हैं। तो इसलिए ध्यान रहे कि थोड़ा सा दूध डालना है, पहले मिक्स कर लेना है, फिर इसके बाद और दूध डालना है, फिर अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसका हमें पतला सा घोल बना लेना है। पूरा दूध डाल के एकदम पतला घोल बन जाएगा। और इसके बाद हम चीनी लेंगे। चीनी मैंने 8 चम्मच ली है। आप चाहे तो अपने अकॉर्डिंग कम मीठा या ज़्यादा मीठा भी आप कर सकते हैं। तो जब दूध अच्छे से उबल जाए तो इसमें हम चीनी डालेंगे, चीनी को मिक्स कर लेंगे। जब चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम इसमें कस्टर्ड का जो कस्टर्ड पाउडर का घोल बनाया था ना, वो हम इसमें डाल देंगे और हिलाते रहेंगे लगातार। तो इसको लगातार चलाते रहना है जिससे कि जो हमारा कस्टर्ड है वो नीचे ना चिपक जाए। तो चलाते चलाते आप थोड़ी देर में देखेंगे कि आपका जो कस्टर्ड है वो गाढ़ा हो गया है। और इसको बस जब अच्छे से गाढ़ा हो जाए तो इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसको हम फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में रखने के बाद ये और गाढ़ा हो जाएगा। तो देखिए कितना अच्छे से गाढ़ा हो गया ना। अब हम इसको फ्रिज में रखेंगे। फ्रिज से निकालने के बाद आप देख ही सकते हैं कितना अच्छे से गाढ़ा हो गया हमारा कस्टर्ड। अब हम इसमें फ्रूट्स ऐड करेंगे। तो मैं पूरे में नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि 2-3 दिन हम इसको खा सकते हैं। अगर फ्रूट्स ऐड करोगे तो 1 से 2 दिन ही चल पाता है।
तो फ्रूट्स में मैंने मैंगो, बनाना और अनार लिया है। इसके ऊपर हमने कस्टर्ड का जो बनाया था वो हमने इसमें मिक्स कर दिया है। तो बस हमारा कस्टर्ड बनके बिल्कुल तैयार है। तो आप इसी तरीके से आसानी से कस्टर्ड बना सकते हैं। फ्रूट्स अपने मनपसंद के और भी ऐड कर सकते हैं, जैसे ग्रेप्स ऐड कर सकते हैं या दूसरे भी कोई फ्रूट्स हैं जो आपको पसंद है वो इसमें ऐड कर सकते हैं। ये करेले की सब्ज़ी की रेसिपी लेके आई हूँ जो बहुत कम लोगों को पसंद है, लेकिन ये रेसिपी आप बनाएंगे ना सबको बहुत पसंद आएगी। तो ये मैंने पतले पतले करेले कट कर लिए हैं। कट करने के बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे जिससे कि इसका जो कड़वापन है वो हट जाएगा। तो नमक ऐड करने के बाद इसको 1 से 2 घंटे तक ऐसे ही रखे रहने दें और इसके बाद हम इसको 2 से 3 पानी में धो के और इसका सारा पानी निकाल देंगे। तो एक कढ़ाई में मैंने ऑयल गरम कर लिया। जब ज़्यादा अच्छे से ऑयल गरम हो जाए ना तब हम इसमें करेले डालेंगे। तो सारा पानी हमने निकाल लिया था करेले का और इसके बाद हम इसमें करेले ऐड कर देंगे। करेले को आप स्लो मीडियम फ्लेम पर पकाते रहें और जब तक ये अच्छे से गोल्डन सा कलर ना आ जाए ना, लाइट गोल्डन कलर, तब तक हमें इसको पकाना है। गोल्डन कलर आने तक इसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो प्याज को मैंने लंबा लंबा कट कर लिया था और इसको भी हम अच्छे से भूनना है, थोड़ा सा मतलब सॉफ्ट होने तक हमें भूनना है। तो करेला तो आपको पता ही है कितना फ़ायदा करता है, हमारे ब्लड को एकदम साफ़ कर देता है और ये बिल्कुल कड़वा भी नहीं लगता। जैसे हमने पहले नमक डाल के 2 घंटे के लिए रख दिया था, उसके बाद सारा कड़वापन निकल गया है। तो हमने अब मसाले डाल दिए हैं। मसाले में धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, लाल मिर्च पाउडर और इसको हम 1 से 2 मिनट तक भूनेंगे। तो बस हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है और ये झटपट भी बन जाती है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम 50,000 के बहुत पास हैं।